नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्त। नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आप सभी का स्वागत है BTH Brother प्लेटफॉर्म में। राष्ट्रीय शिक्षा this is Amina from BTH brother. तो इसमें हम लोग देखने वाले हैं जो Bihar university की तरफ से Economics paper 1 का एग्जाम होने वाला है, उसका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें देखेंगे। इसमें टोटल 20 क्वेश्चन देखेंगे। यह आज का पहला लेक्चर है। चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं। आज का पहला कह रहा है व्यष्टि अर्थशास्त्र में सम्मिलित होती है, यानी व्यष्टि में माइक्रो इकोनॉमिक्स में सम्मिलित क्या होती है? तो एक का आपका करेक्ट आंसर ये हो जाएगा, व्यक्तिगत फर्म जो होती है व्यष्टि अर्थशास्त्र में सम्मिलित होती है। चलिए अगला क्वेश्चन दो कह रहा है समष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत, जिसे माइक्रो अर्थशास्त्र यानी माइक्रो इकोनॉमिक्स के कहते हैं, तो समष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत निम्न में से किसका अध्ययन किया जाता है? दो का आपका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, राष्ट्रीय आय का अध्ययन किया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन तीन कह रहा है निम्न में से किस आधार स्तंभ पर आर्थिक समस्याओं का ढांचा खड़ा है? तो किस पर खड़ा है? तीन का आपका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, ए और बी दोनों ने, असीमित आवश्यकताएं और सीमित साधन दोनों पर जो है आधार स्तंभ खड़ा है आर्थिक समस्याओं का। चलिए अगला क्वेश्चन, अगर हमारे चैनल पर नए हैं दोस्तों तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें जिससे आपको समय समय पर वीडियो मिलती रहेगी। लाइक कमेंट और शेयर जरूर करें। चलिए चार कह रहा है उत्पादन का साधन कौन सा है, भूमि, श्रम या पूंजी? तो देखिए दोस्तों उत्पादन का साधन जो होता है यह तीनों होता है, भूमि, श्रम तथा पूंजी, यानी सभी होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पांच कह रहा है अर्थव्यवस्था की केंद्रीय राम सॉरी यहाँ पर केंद्रीय समस्याएं होंगे। यहाँ पर देखिए टाइपिंग में मिस्टेक हो गया है, यानी अर्थव्यवस्था की केंद्रीय समस्याएं निम्न में से कौन सा है? तो कौन सा होती है? पांच का आपका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, इनमें से सभी साधनों का आवंटन, साधनों का कुशलतम उपयोग एवं आर्थिक विकास, यह तीनों होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। छह कह रहा है उदासीनता वक्र होता है, तो उदासीनता वक्र क्या होता है? छह का आपका करेक्ट आंसर ये हो जाएगा, मूल बिंदु की ओर उन्नतोदर होती है। चलिए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट क्वेश्चन सात नंबर कह रहा है, देखिए यहाँ पर कि किसी वस्तु में मानवीय आवश्यकताओं को संतुष्ट करने की क्षमता को कहते हैं, तो क्या कहते हैं? सात का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा, उपयोगिता कहते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन आठ देख रहे हैं, कह रहा है तटस्थता वक्र का झुकाव होता है, तो किधर से किधर होता है? आठ का आपका करेक्ट आंसर ये हो जाएगा, दाएँ से बाएँ की तरफ होता है। चलिए अगला क्वेश्चन, अगर हमारे चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करें। नौ देखिए कह रहा है मांग वक्र का सामान्यतः ढाल होता है, तो किधर से किधर होता है? नौ का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों बी हो जाएगा, बाएँ से दाएँ नीचे की ओर मांग वक्र का सामान्य ढाल होता है। चलिए अगला क्वेश्चन ग्यारह कह रहा है, देखिए यहाँ पर किसी प्रकार की वस्तुओं के मूल्य में कमी होने से मांग में वृद्धि नहीं होती है, यानी किस प्रकार की वस्तुओं के मूल्य में कमी होने से मांग में वृद्धि नहीं होती है, क्वेश्चन कर रहा है। तो ग्यारह का आपका करेक्ट आंसर दोस्तों हो जाएगा बी, विलासिता की वस्तुएँ जो है इसमें वृद्धि नहीं होती है। चलिए अगला क्वेश्चन बारह कह रहा है दोस्तों, मांग को प्रभावित करने वाले तत्व निम्नलिखित में से कौन से हैं? कीमत, आय में परिवर्तन, उपभोक्ता की रुचि में परिवर्तन या इनमें से सभी। तो क्या है बारह का आपका करेक्ट आंसर दोस्तों हो जाएगा डी, उपरोक्त में से, यानी उपभोक्ता की रुचि, सॉरी डी हो जाएगा, इनमें से सभी होगा। कीमत, आय में परिवर्तन, उपभोक्ता रुचि में परिवर्तन, यानी तीनों होगा, यानी करेक्ट आंसर आपका डी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन तेरह कह रहा है ऐसे वस्तुएँ जिनकी एक दूसरे के बदले प्रयोग किया जाता है कहलाती हैं, यानी एक दूसरे के बदले प्रयोग किया जाता है वैसा वस्तु को क्या कहते हैं? तो तेरह का आपका करेक्ट आंसर ये हो जाएगा पूरक, जिसे हम लोग कहते हैं पूरक वस्तुएँ, एक दूसरे के विपरीत यानी पूरक। चौदह कह रहा है समान वस्तुएँ के लिए, यानी सामान्य वस्तुएँ के लिए मांग का नियम वस्तु की कीमत एवं वस्तु की मांग के बीच व्यक्त करता है। तो क्या करता है? चौदह का आपका करेक्ट आंसर दोस्तों हो जाएगा बी, विपरीत संबंध व्यक्त करता है। चलिए अगला क्वेश्चन पंद्रह कह रहा है कॉफी के मूल्य में वृद्धि होने से चाय की मांग क्या होती है? जैसे ही कॉफी के मूल्य में वृद्धि होगी तो चाय की मांग क्या हो जाएगी? बढ़ेगी। करेक्ट आंसर ये हो जाएगा बढ़ती है। चलिए अगला क्वेश्चन सोलह कह रहा है मांग में संकुचन तब होता है जब, तो सोलह का आपका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, कीमत स्थिर रहती है और मांग घटती है, तो क्या होती है? मांग में संकुचन होती है, यानी आपका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन सत्रह कह रहा है निम्नलिखित में से किसके परिवर्तन से मांग में परिवर्तन होता है? तो सत्रह का आपका करेक्ट आंसर दोस्तों हो जाएगा डी हो जाएगा, मूल्य में परिवर्तन से, आय में परिवर्तन से एवं फैशन में परिवर्तन से, तीनों होगा करेक्ट आंसर, इसीलिए डी हो जाएगा। चलिए अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। अठारह देखिए कह रहा है मूल्य में वृद्धि से गिफिन वस्तुएँ की मांग क्या होती है? तो अठारह का आपका करेक्ट आंसर दोस्तों हो जाएगा स्थिर रहती है, यानी मूल्य में जैसे ही वृद्धि होती है तो गिफिन में क्या होती है? वस्तुओं की मांग स्थिर रहती है। चलिए अगला क्वेश्चन उन्नीस कह रहा है किसी सामान्य वस्तु की मांग वक्र की ढाल मांग होती है, तो कैसी होती है?
उन्नीस का आपका करेक्ट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा, धनात्मक होती है। चलिए यार लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको समय समय पर वीडियो मिलती रहेगी। लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। तो बीस नंबर कह रहा है आय बढ़ने पर उपभोक्ता किन वस्तुओं की मांग घटा देता है। ये कह रहा है निम्न कोटि की वस्तुएं, बी कह रहा है सामान्य वस्तुएं। तो किसके घट, किसको घटा देता है? तो आप लोग जानते ही होंगे, करेक्ट आंसर ये हो जाएगा निम्न कोटि की वस्तुएं क्या करती है, मांग घटा देती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों देखिए दोस्तों हिंदी का और हिस्ट्री पेपर वन का पूरा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो चुका है, जाकर इसके डिस्क्रिप्शन में या प्ले लिस्ट में जरूर देखिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।